Lumbar disc injuries and treatment. आपकी स्पाइन यानी रीढ़ विभिन्न हड्डियों, जिन्हें वर्टिब्रे यानी कशेरुका कहा जाता है, उनसे बनी हुई होती है। आपके ये वर्टिब्रे एक साथ मिलकर एक सुरक्षात्मक सुरंग बनाते हैं, जिसे स्पाइनल कैनाल यानी रीढ़ की हड्डियाँ यानी कशेरुका से बनी हुई एक खोखली नहर कहा जाता है, जो आपकी रीढ़ को पूरी लंबाई से गुजरकर आपकी स्पाइनल कॉर्ड यानी मेरुदंड को चारों ओर से घेरती है। मेरुदंड के प्रत्येक तरफ से उनमें से उत्पत्ति होने वाले स्पाइनल नर्व्स यानी मेरुदंड की तंत्रिकाएँ स्पाइनल कैनाल में से उसकी छोटी बौने चैनलों यानी कशेरुका के दोनों तरफ बने हुए छोटे छोटे छेद, जिसे न्यूरल फोरामिना कहा जाता है, उनमें से बाहर निकलती है। आपके लंबर स्पाइन यानी कमर के हिस्से से आई रीढ़ आपके स्पाइनल कॉलम यानी कशेरुका से बना स्तंभ का निचला तीसरा हिस्सा है। प्रत्येक वर्टिब्रे यानी कशेरुका के बीच एक लचीला पैड होता है, जिसे इंटरवर्टेब्रल डिस्क कहा जाता है, जो आपकी रीढ़ के लिए आघात अवशोषक के रूप में कार्य करता है। जब आप एक खड़े होने की स्थिति में एक झुकी हुई स्थिति में जाते हैं, तब आपकी लंबर स्पाइन पर 50 से अधिक दबाव आ सकता है। या जब आप एक खड़े होने की स्थिति में से एक बैठने की स्थिति में जाते हैं और उसमें पीछे से कोई आधार न हो, तब आपकी लंबर स्पाइन पर 80 से अधिक दबाव आ सकता है। इंटरवर्टेब्रल डिस्क के टिश्यू से बनी एक मजबूत बाहरी रिंग को एनुलस फाइब्रोसिस कहा जाता है। उसके नरम जेली जैसे केंद्र को न्यूक्लियस पल्पोसस कहा जाता है। किसी दर्दनाक चोट के दौरान आपकी रीढ़ एक जबरदस्त चिकोटी के साथ आगे झुक सकती है, जिसके कारण आपके वर्टिब्रे यानी कशेरुका आपकी एक या अधिक लंबर डिस्क के आगे के हिस्से पर उसकी सामान्य सीमा से अधिक दबाव डाल सकती है। इस कारण से आपके डिस्क का पिछला भाग पीछे की तरफ से बाहर निकलता है, जिससे आपके एन्युलस फाइब्रोसिस में छोटे छोटे चीरे पड़ते हैं और वो पतला हो जाता है। समय के साथ आपका क्षतिग्रस्त एन्युलस फाइब्रोसिस कमजोर हो सकता है और उसका आकार बदल सकता है और आपका न्यूक्लियस पल्पोसस शुष्क हो जाता है और उसका लचीलापन खो सकता है। जैसे जैसे आपकी इंटरवर्टेब्रल डिस्क की स्थिति बिगड़ती है, आपका न्यूक्लियस पल्पोसस आपके एन्युलस फाइब्रोसस को उसकी स्थिति से बाहर की ओर धकेल सकता है, जिसके कारण आपके डिस्क में उभार या सूजन हो सकती है। उसके स्थान के आधार पर यह उभार या सूजन आपके मेरुदंड के तंत्रिकाओं में से किसी भी एक पर या आपके मेरुदंड पर या आपके कॉडा इक्विना, जो कि आपके मेरुदंड में से निकाली जाने वाली तंत्रिकाओं का एक समूह है, जो आपकी मेरुदंड के अंत के हिस्से में स्थित है, उस पर दबाव डाल सकता है या उत्तेजित कर सकता है।
सेंट्रल डिस्क बल्जिस यानी डिस्क के केंद्रीय या मध्य हिस्से में आया उभार या सूजन आपकी स्पाइनल कैनाल में पीछे की ओर बाहर निकलता है। लेटरल डिस्क बल्जिस यानी डिस्क के किसी एक तरफ आया उभार या सूजन आपके न्यूरल फोरामिना यानी कशेरुका के दोनों तरफ बने हुए छोटे छोटे छेद की ओर बाहर निकलता है। लंबर डिस्क में होने वाली गंभीर चोटें आपके एन्युलस फाइब्रोसिस को फाड़ सकती है। आपके वर्टिब्रे यानी कशेरुका से आने वाला दबाव आपके न्यूक्लियस पल्पोसस को आपके फटे हुए एन्युलस से बाहर निकल सकता है, जिसके कारण डिस्क हर्निएशन होता है। एक हर्निएटेड लंबर डिस्क आपके क्वाडा इक्विना या मेरुदंड में से निकलने वाली तंत्रिकाओं पर दबाव डाल सकती है या उत्तेजित कर सकती है और उसके कारण आपके एक या दोनों पैरों में दर्द, सुन्नता या कमजोरी जैसे लक्षण पैदा हो सकते हैं। लंबर डिस्क की चोटों के लिए इलाज में आराम करना, एंटी इंफ्लेमेटरी यानी सूजन सूर उभार काम करने वाली दवाइयाँ, मांसपेशियों को आराम देने वाली दवाइयाँ या मलहम, घायल क्षेत्र पर बर्फ या गर्म शेक करवाना, फिजियोथेरापी यानी शारीरिक व्यायाम, उत्तेजित तंत्रिका के क्षेत्र में सीधा दिया गया एपिड्यूरल स्टेरॉइड इंजेक्शन और अधिक गंभीर मामलों में सर्जरी यानी ऑपरेशन यानी शल्यक्रिया शामिल हो सकते हैं।